नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस विडियो में हम दिसकस करेंगे कि विगोरे टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है विगोरे टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और विगोरे टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि विगोरे टैबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए और यह भी जानेंगे कि विगोरे टैबलेट का असर कितनी देर में शुरू होता है और कितनी देर तक विगोरे टैबलेट का असर रहता है विगोरे टैबलेट का उपयोग पुरुशों में erectile dysfunction होने पर किया जाता है यानि पुरुषों के लिंग में इरेक्षन को उत्तेजित करने के लिए विगोरे टैबलेट का उपयोग किया जाता है विगोरे टैबलेट पुरुषों के लिंग में बलड के सर्कुलेशन को बढ़ा देती है जिसकी वज़ा से पुरुषों के लिंग में इरेक्शन होता है। लिंग के अंदर बलड का सर्कुलेशन बढ़ने के कारण लिंग के अंदर स्ट्रॉंड इरेक्शन होता है। और लंबे समय तक रहता है। जिसकी वज़ा से पुरुषों की सेक्शुल परफॉर्मेंस बढ़ Vigore tablet 50 mg और 100 mg की strength में available है Side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Vigore tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में विगोरे टैबलेट की वज़ा से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे सिरदर्ध होना, कमर में दर्ध होना, मासपेशियों में दर्ध होना, चक्कर आना, बधजमी, उल्ती आने का मन होना, वचा पर रैशेस होना, वचा का लाल होना और आखों में धुन्दलापन हो सकता है. अब हम डिसकस करेंगे कि विगोरे टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेर होता है। विगोरे टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। यदि आप विगोरे टैबलेट को रात के समय लेना चाहते हैं, जिसकी वज़ा से विगोरे टैबलेट का असर आने में अधिक समय लग सकता है आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर विगोरे 50 mg टैबलेट को दिन में एक बार और सेक्शुल अक्टिविटी करने से एक घंटे पहले लेने की सला देते हैं जो व्यक्ति पहली बार विगोरे टैबलेट को लेने जा रहे हैं उन व्यक्तियों के लिए शुरुआत में 25 mg विगोरे टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड होता है अगर विगोरे टैबलेट से संतोज जनक परिणाम नहीं मिलता है तो विगोरे टैबलेट की डोज को 100 mg तक बढ़ाया जा सकता है और 25 mg तक घटाया जा सकता है पल्मोनरी हाइपरटेंशन को ठीक करने के लिए डोक्तर विगोरे 20 mg टैबलेट को दिन में 3 बार लेने की सला दे सकते हैं दोस्तों अगर आपको विडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या विडियो को लाइक करना न भूले विगोरे टैबलेट को लेने के बाद विगोरे टैबलेट का असर दिखने में 30 मिनट से लेकर 60 मिनट तक का समय लग सकता है और मैक्सिमम दो घंटे का समय लग सकता है लेकिन ज्यादातर विगोरे टैबलेट का असर 30 मिनट से लेकर 60 मिनट के अंदर दिखना शुरू हो जाता है ज्यादातर व्यक्तियों में विगोरे टाबलेट का असर 2 गंटे से लेकर 3 गंटे तक रहता है और मैक्सिमम असर 5 गंटे तक रह सकता है लेकिन दवा की डोज, शरीर के मेटाबोलिज्म और अन्य एक्सटरनल फैक्टर्स के आधार पर विगोरे टैबलेट का असर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकता है यदि कोई व्यक्ति विगोरे टैबलेट की ज्यादा डोज लेता है, तो इसकी वज़े से विगोरे टैबलेट का असर ज्यादा समय के लिए भी रह सकता है अब हम डिसकस करेंगे कि विगोरे टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामभानिया रखनी चाहिए यदि किसी व्यक्ति के लिंग में 5 घंटे से अधिक समय तक इरेक्षन रहता है या इरेक्षन के दौरान लिंग के अंदर दर्द रहता है तो ऐसी स्थिती में डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए क्योंकि अधिक लंबे समय तक लिंग के अंदर इरेक्षन रहने की वज़ा से पैनाईल तिशू डैमेज हो सकते हैं जिसकी वज़ा से लिंग में इरेक्षन का पर्मानेंट लॉस हो सकता है जिन व्यक्तियों को दिल से संबन्धित कोई बीमारी है या जो व्यक्ति दिल से तो ऐसी स्थिती में आपको दूसरी डोज नहीं लेनी चाहिए और ऐसी स्थिती में आपको डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए यदि आप एक बार सेक्स कर लेते हैं और आपका सीमन भी निकल जाता है ऐसी स्थिती में यदि आप दोबारा सेक्स करने के लिए विगोरे टैबलेट को लेते हैं तो ऐसी स्थिती में विगोरे टैबलेट काम नहीं करेगी और विगोरे टैबलेट को लेने के बाद शराप का सेवन नहीं करना चाहिए पल्मोनरी हाइपर टेंशन को ठीक करने के लिए डॉक्तर महिलाओं को भी विगोरे टैबलेट को लेने की सला दे सकती हैं. लेकिन महिलाओं में सेक्स की उत्तेजना को बढ़ाने के लिए विगोरे टैबलेट को लेना recommended नहीं होता है. विगोरे टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं और गर्ग में पल रहे महिलाओं को विगोरे टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है. पुरुषों में एरेक्टाइल डिसफंक्शन होने के बहुत से कारण हो सकते हैं. जैसे चिन्ता वतनाव, डिप्रेशन, डाइबटीज, ब्लड प्रेशर अधिक होना, कैंसर, दशीली दवाओं का सेवन करना, शराब का अधिक सेवन करना, धूम्रपान और हार्ट से संबंधित बीमारियां होने की वज़ह से पुरुषों में एरेक्टाइल डिसफंक्शन हो सकता है, इसलिए पुरुषों में एरेक्टाइल डिसफंक्शन को ठीक करने के लिए पहले कारण का पता लगाना बहुत जरूरी होता है, इसलिए एरेक्टाइल डिसफंक्शन को बहतर तरीके से ठीक करने के लिए आपको डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, और अप अगर आपका विगोरे टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.